मनीपुर से एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक वीडियो समने आई है जिसको देखकर मैं सहम गई हूँ और मैं रात भर सोनी भाई उस वीडियो में साफ दिख रहा है कि किस तरीके से दो मनीपुरी लड़कीों को एक आदमियों का जुण्ट घेर लेता है और उसके बाद उनके कपड़े जबरदस्ती उतरवाए जाते हैं लड़कीों को नंगा सड़क पे चलवाया जाता है और वो आदमी लड़कीों को नो महीने पहले ये केस रिपोर्ट हुआ है मनीपुर में F.I.R. दर्ज हुई है लेकिन अभी तक एक भी आदमी को मनीपुर की पुलिस ने अरेस्ट नहीं करा है कितनी शरम की बात है कि ये धिनौनी घटना हमारे ही देश में हुई है और उससे की महिला विकास मंत्री ने एक बार भी मनीपुर जाकर हालात के जाइजे नहीं लिये प्रधान मंत्री जी ने पिछले तीन महीने में एक बार भी मनीपुर की वॉयलंस के उपर कोई स्टेक्मेंट तक नहीं दिया उसको कंडेम करते वे तो ये कैसे हो रहा है ये कब तक चलता रहेगा मनीपुर हमारे ही देश का हिस्सा है आज मैं क्रधान मंत्री जी को और मनीपुर के मुखे मंत्री जी को पत्र लिख रही हूँ मेरी तीन मांगे हैं सबसे पहले तो कुछ भी कीजिए मनीपुर में जो violets चल रही है उसको बंद करवाई है दूसरी बात ये जो केस सामने आया है वो वीडियो में जितने आदमी दिख रहे हैं उन सब आदमियों को identify किया जाए arrest किया जाए और उनक्यों खिलाब सक्से सक्त कारिवाही हो और ये सब तुरंत होना चाहिए और तीसरी बात as a woman as a citizen as well as an activist of this country I appeal to the Manipur government मैं वहाँ आकर पीडितों से मिलना चाहती हूं उनके परिवारों से मिलना चाहती हूं और मैं लड़कियों और महिलाओं से Manipur में मिलना चाहती हूं क्योंकि मुझे ये डर है कि ये जो केस है ये कोई एक केस नहीं है हो सकता है ऐसे और बहुत गिनोने केसिस Manipur में हुए हूं तो मैं एक fact-fighting report सरकार को सब्मिट करना चाहती हूं जिससे कि सरकार अपनी पूरा attention इस वक्त Manipur में चल रही violence को रोकने और वहां पे महिलाओं को और बंचीयों को बचाने में लगाए